जी हाँ दोस्तों, आपको गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है। यदि आपने एमकॉम किया है, यदि आपने एमबीए किया है, यदि आपने बीकॉम किया है, बीबीए किया है, या अगर आपने कोई और भी ग्रेजुएशन किया है, जैसे आपने अगर बीसीए किया है, बीटेक किया है, बीए किया और कोई और ग्रेजुएशन किया है, इवन अगर आपने टेंथ भी किया है, तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छी sarkari naukri मिलने वाली है जो कि बहुत अच्छे वेतनमान पर है। तो आइए हम समझते हैं इसको डिटेल में। देखिए, आप देख रहे हैं सामने कि केंद्रीय कृषि विकास संस्थान, ये गवर्नमेंट की हम वेबसाइट पर आ गए हैं, जो वेबसाइट है G C A G D I dot in. ये केंद्रीय कृषि विकास संस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट है। देखिए, यहाँ आने के बाद हम यहाँ पर इसके भर्ती पर जा भर्ती पर जाते हैं। भर्ती पर जाने के बाद ये देखिए, आपको ये एक पीडीएफ खुल जाएगा, सीधी भर्ती हेतु आवेदन विवरण। जब हम इसकी पीडीएफ पे जाके क्लिक करते हैं तो फिर देखिए ये हमको एक पीडीएफ मिला। यदि आपने एमकॉम किया है और एमबीए किया है, साथ में आपको तीन वर्ष का अनुभव है, तो आप मुख्य निवेश अधिकारी के लिए पात्र हो सकते हैं, वो भी सीधे रूप से। और इसके लिए आपको पद संख्या छत्तीस मिलेगी, मतलब थर्टी सिक्स। और वेतनमान देखिए आप कितना अच्छा है, फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ। और ये तो स्टार्टिंग है, धीरे धीरे वेतनमान आगे बढ़ता जाएगा। और परीक्षा शुल्क देखिए, इसमें कोई परीक्षा शुल्क है ही नहीं, जीरो परीक्षा शुल्क है। और आपकी जो एज है वो एक आठ दो हज़ार बीस को अधिकतम आयु सीमा पैंतीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपने बीकॉम या बीबीए किया और आपको मान लीजिए एक वर्ष का अनुभव है, तो फिर आप एलिजिबल रहेंगे निवेश प्रबंधक के लिए, जिसकी 99 पोस्ट कृषि केंद्रीय कृषि विकास संस्थान ने उपलब्ध कराई है ऑल ओवर द इंडिया. और इसके वेतन मान देखिए थर्टी एट थाउजेंड यानी अड़तीस हज़ार पर मंथ रहेगा। ये सिर्फ स्टार्टिंग है, आप गवर्नमेंट में जाते हैं तो ये आपकी स्टार्टिंग दी जाती है, लेकिन धीरे धीरे ये आपकी सैलरी बहुत बढ़ती जाती है। इसकी अगर आप आयु देखें तो इसकी आयु भी वही है, एक अगस्त 2020 को अधिकतम आयु सीमा 35 वर्ष। और इसमें भी वही है कि परीक्षा शुल्क तो आपको इसमें भी नहीं लगना है। अब आप देखिए, अपन थोड़ा और नीचे आते हैं। अब बाकी लोग निराश ना हो, यानी आपने बीकॉम किया है, स्नातक किया है, स्नातक में कोई भी हो सकता है, बीसीए हो सकता है, बीटेक हो सकता है, और यदि आपने कोई बीए किया है तो वो भी हो सकता है। तो उसके लिए देखिए आप सहायक निवेश निवेश प्रबंधक, ये एक पोस्ट है जिसकी 996 यानी नौ सौ छियानवे, nine hundred ninety six post all over the India है, ऑल ओवर द इंडिया में है, ठीक है। और इसकी देखिए आप वेतनमान भी देखिए अच्छा है, बीस हज़ार पाँच सौ है। और इसकी एज भी वही है, एक अगस्त एक अगस्त 2020 को अधिकतम 35 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, जो जनरली होती भी नहीं है। अगर आप sarkari naukri ढूंढ रहे हैं तो इससे ज़्यादा तो वैसे भी नहीं होगी। और इसके जो शुल्क वो भी ज़ीरो ही है। और मान लीजिए आपने कोई भी ग्रेजुएशन नहीं किया, कोई आपने बी कॉम नहीं किया, ट्वेल्थ भी नहीं किया और आपने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ आप टेंथ पास हैं, हाई स्कूल पास है या उसके समकक्ष और भी कोई परीक्षा की है, तो भी फिर आप व्यवसाय प्रतिनिधि केंद्रीय कृषि संस्थान में बन सकते हैं। और उसके लिए पोस्ट होंगी एक हज़ार छत्तीस, मतलब वन थाउजेंड थर्टी सिक्स पोस्ट है ऑल ओवर इंडिया। और इसकी सैलरी भी आप देखिए कितनी अच्छी है, सोलह हज़ार छः सौ अस्सी। और आपको इसके एग्ज़ाम के लिए तो कोई शुल्क देना ही नहीं है, यह बहुत अच्छी बात है। अब आप नीचे अपन इसके आते हैं नोट के अंदर, ये देखिए आप, ये सीधी भर्ती है और यहाँ पर लिखा हुआ है इच्छुक पात्र अभ्यर्थी संस्थान के email ID C A G D I dot India at the rate Gmail dot com पर अपना बायोडेटा सीधा प्रस्तुत कर सकते हैं। और इसमें कोई रिटर्न है ही नहीं जिसमें कि आप बोले कि हमें पढ़ना पड़ेगा, ऐसा कोई रिटर्न नहीं है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा। लेकिन आप याद रखिए जब बायोडेटा भेजें तो उसमें फ़ोटो ज़रूर लगाएं और उसमें अपने सारे डिटेल लिखें उसके अंदर। और इस आवेदन को 25 जून 2020 तक ये जो हमने बताया आपको C A G D I dot India at the rate Gmail dot com पर भेज दें, ठीक है। आप और जहाँ पे भी आप हों, ऐसा नहीं है कि उसके मुख्यालय में होगा, जहाँ पर भी आप हो, जिस भी स्टेट पर आप हो, उसकी वो इंटरव्यू कहाँ पर होगा, किस डेट को होगा, उसके लिए आपको इनकी वेबसाइट को चेक करते रहना पड़ेगा, जो कि वेबसाइट है W W W C A G D I dot in. यानी कि ईमेल भेजने के बाद ये आपको फिर इन्फॉर्म करेंगे इस वेबसाइट पर कि आप उस पर्टिकुलर स्टेट पे कितनी तारीख को उस जगह पर जाएं और इंटरव्यू दें, ठीक है। तो उसको लिए यहाँ पर आवेदक समय समय पर संस्थान की वेबसाइट, ये जो मैंने अभी आप बताया, उस पर आप विजिट करें, ठीक है। तो ये कुछ और नोटिस इसी के साथ आगे अपन आते हैं, तो सूचना लिखी हुई है, देखिए उसमें ये लिखा है, तो ये, ये तो खैर एज क्या हो गया जो अपने देख ही लिया। अभ्यर्थी संस्था को प्रस्तुत किए गए रिज्यूम, बायोडाटा, सीवी आदि में अभ्यर्थी को अपना आधार संख्या अंकित करना अनिवार्य। याद रखिए कि आपको आधार संख्या उसके अंदर मेंशन करना होगा, उसके अंदर मतलब बायोडेटा के अंदर, क्योंकि बायोडेटा तो आपको ईमेल करके भेजना है, ठीक है। ये जो पद संख्या जो अपन ने अभी देखी वन टू थ्री फोर, ये लिखा है संस्थान जो है जारी निवेश नीति एवं जीरो करप्शन बेस्ड पॉलिसी के क्रम में अथवा संस्था द्वारा संचालित नीतियों के क्रम में स्थायी रेगुलर है। मतलब ये सारी पोस्टें आपको रेगुलर रहेंगी, मतलब ये आगे बढ़ती चली जाएंगी, ठीक है। तो ये आपने पूरा देख लिया है वेबसाइट। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आप वीडियो आपके लिए बहुत काम होगा। तो इस, तो इस बायोडेटा को भेजने की। याद रखिए 25 जून जो है वो ला 25 जून 2020 इसकी लास्ट डेट है। तो इस डेट से पहले ही आप जो हमने आपको ईमेल आईडी बताई है उस पर आप ज़रूर उसको अपने बायोडेटा को आधार संख्या के साथ भेज दीजिए। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें ताकि मैं और ऐसे आपके लिए वीडियो बना सकूं जो आपकी करियर को नए नए ऑप्शन दें, नए नए डायमेंशन दें। तो मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, मेरे वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो बहुत आप जैसे बहुत सारे लोगों के काम आ सके। ठीक है, तो मेरे वीडियो को आप सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद उसमें बेल का आइकॉन आएगी, उस पर आप हिट कर दीजिएगा ताकि आप मैं जैसे भी वीडियो बनाऊं आपको तुरंत मिल जाए और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो अपन मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें देखेंगे कैरियर से जुड़े हुए और कौन सी वैकेंसी, गवर्नमेंट वैकेंसी हैं। तो तब तक के लिए take care and thanks for watching.